वहीं राजी सरकार ने बिजली चोरी करते पकड़े गए लोगों को सहूलियत दी है उनके बिल पर ब्याजवत जुर्माने में 65 फीसिदी तक की छूट दी जा रही है ये बता दें ये खबर उत्तरप्रदेश से आई है जहां बड़ा फैसला लिया गया है ऐसे में उप्भोक्ता मेहज 55 फीसिदी जुर्माना भर कर कानूनी करवाई से मुक्त हो सकते हैं हालाके इस छूट का फायदा तभी मिलेगा जब वह 30 दिसंबर तक अपने छेत्रिय उपकेंद्र पर पंजी करन कराकर 35 फीसिदी रकम का भुगतान कर देंगे प्रदेश में करीब 6 लाक भोक्ता बिजली चोरी करते पकड़े गए हैं उर्जा मंत्री एके शर्माने बुधवार को लख्रव के कैंट उपकेंद्र पर पावर कॉर्परेशन की एक्युमुष्ट समाधान योजना OTS का शुभारम किया उन्होंने कैंट उपकेंद्र पर ब्याज बाफी के लिए पहला पंजी करन कराने वाली छावनी छेत्र निवासी मीरा को छूट का लाब देकर बिजली बिल सौपा उन्होंने इंजीनियरों वा कर्मचारियों से कहा कि जिन लोगों के घर वधुकान में बिजली चोरी कर्टी पकड़ी गई है और जुर्माना बाकी है उन्हें योजना से आउगत कराते हुए छूट का फाइदा पहुचाया जाए। उर्जा मंत्री ने कहा कि जिन लोगों पर बिजली चोरी कर जुर्माना काफी समय से बकाया है उनसे वसूली की जिम्मदारी तहसिलदार को स्वापी गई है। जिस बकायदार के पास तहसिल से रिकवरी का नोटिस आया हो वे परिशान ना हो बिजली चोरी के मामले में आवेदक को पंजी करण के समय जुर्माने की 10 फीसिदी और बाद में 25 फीसिदी रकम जमा करनी होगी